Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो जैसा कि आपको पता है, हम लोग नाइन यूनिट जो है हिस्ट्री की, राजस्थान की, इतिहास की, उसको कर चुके हैं। उसके बाद जो आपकी टेंथ यूनिट आती है राजस्थान की कला व संस्कृति, तो जिसमें हमने RBSE की बुक में सभी टॉपिक जो है वो कर लिए थे, मात्र दो टॉपिक जो है वो इतने अच्छे तरीके से नहीं किए थे। कौन से? राजस्थान की वेशभूषा और आभूषण और दूसरा लोक नृत्य। तो ये दोनों टॉपिक ही मैं आपको अलग से करवाऊंगी, क्योंकि आपके एग्जाम में किस तरीके से पूछा जाएगा तो आपके एग्जाम में जब आप देखेंगे तो वहाँ आपको अच्छे से समझ नहीं आए, तो इसीलिए मैंने आपके लिए एक वीडियो जो है वो अलग से बनाया है। तो यहाँ पर भी आपको अच्छे से समझना है, और जो बच्चे RBSE की बुक से कर चुके हैं तो उनको तो याद भी होगा, फिर भी यहाँ पर अलग से मैंने मेंशन कर दिया है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आपकी टेंथ यूनिट जो है उसी का टॉपिक है। इसके बाद एक और यूनिट होगा और फिर आपका इस टेंथ यूनिट का भी टेस्ट लिया जाएगा। तो देखिए, लोक नृत्यों की बात करेंगे हम, तो लोक नृत्य जिसमें यदि पूछा जाए, थोड़ा सा आपको बता देती हूँ कि राजस्थान का जो शास्त्रीय नृत्य है वो है कथक। ठीक है, तो और उसका घराना जो है वो जयपुर में है। तो मैंने आपको पहले भी ये चीजें बताई थी। और इसके जो प्रवर्तक हैं वो भानुजी महाराज हैं। तो ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है ये क्वेश्चन। उसके बाद राजस्थान का जो लोक नृत्य है, जिसे रजवाड़ी नृत्य, राजकीय नृत्य भी कहते हैं, तो वो कौन सा है? घूमर नृत्य। ठीक है, घूमर नृत्य जो है, जिसे नृत्यों की आत्मा, नृत्यों का हृदय, नृत्यों का सिरमौर, ये सभी नामों से जाना जाता है। राजस्थान का जो लोक नृत्य है घूमर, उसे नृत्यों की आत्मा, नृत्यों का हृदय और नृत्यों का सिरमौर भी कहा जाता है। ठीक है, और घूमर नृत्य के बारे में और भी जान लीजिए कि इसमें आठ स्टेप होते हैं, जिससे हम एक नाम देते हैं सवाई। घूमर जो है वो गणगौर पर किया जाता है चैत्र शुक्ल तृतीया को। ठीक है, तो पहले भी कर चुके हैं तो रिवाइज भी आपके लिए हो गया। अब हम बात करेंगे प्रांतों के नृत्य। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये चूरू, सीकर, झुंझुनू, ये भाग जो है ये शेखावाटी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। उसके बाद जब हम यहाँ बात करते हैं अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली, ये आपके किस में आता है? मेवाती क्षेत्र में। ठीक है, जयपुर, दौसा, टोंक, ये यहाँ ढूंढाड़ क्षेत्र में, और बूंदी, कोटा, बारा, झालावाड़, ये हांडोती क्षेत्र में आता है।
और उसके बाद मेवाड़ में देखिए उदयपुर, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, डूंगर डूंगरपुर, बांसवाड़ा, ठीक है, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, ये मेवाड़ क्षेत्र में भी आता है और डूंगरपुर, बांसवाड़ा जो है वो बांगड़ क्षेत्र भी बोला जाता है। और इधर हम आते हैं यहाँ पर पश्चिमी साइड में, तो ये मारवाड़ी क्षेत्र है, ठीक है, जोधपुर, बाड़मेर, बीकानेर, तो ये क्या है, मारवाड़ी क्षेत्र। तो चलो आपको ये पता चल गया। अब हम बात करेंगे नृत्यों की, कौन कौन सा नृत्य जो है वो किस क्षेत्र में किया जाता है। सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पूर्वी तरफ से शेखावटी क्षेत्र में। तो देखिए यहाँ पर मैंने एरो लगाया है कि चूरू में सबसे ज्यादा गींदड़ नृत्य जो है वो किया जाता है। कहाँ? चूरू में। और यदि एग्जाम में चूरू ना आकर शेखावटी क्षेत्र का प्रमुख नृत्य पूछा जाए तो क्या होगा? गींदड़ नृत्य, कच्ची घोड़ी नृत्य, चंग नृत्य और ढप नृत्य। और ये जो नृत्य हैं ये सभी केवल पुरुषों द्वारा किए जाते हैं। एग्जाम में कई बार पूछा गया है कि गींदड़ नृत्य है, कच्ची घोड़ी नृत्य है, ये किसके द्वारा किया जाता है? तो केवल पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। तो सबसे पहले जानिए गींदड़ नृत्य क्या होता है। गींदड़ नृत्य ये भी होली पर किया जाता है। तो जो धान जो है रोपी जाती है तो उस वक्त ये फागुन के माह में किया जाता है। इसमें जो पुरुष होते हैं वो महिलाओं के कपड़े पहनकर और क्या करते हैं, डांस करते हैं, ठीक है। और जो औरतें होती हैं, महिलाएं होती हैं, वो क्या करती हैं, वहां पर साइड में बैठकर या गाना वगैरह गाकर और फिर क्या करती हैं, उस नृत्य का आनंद लेती हैं, ठीक है। ये हो गया गींदड़ नृत्य। चलिए नेक्स्ट क्या है, कच्ची घोड़ी नृत्य। कच्ची घोड़ी नृत्य जो है वो कैसे किया जाता है, ये पुरुषों द्वारा ही किया जाता है। चार चार के पैटर्न बनाकर पुरुष इसको करते हैं, ठीक है। ऐसे लगता है जैसे कि गुलाबों की पंखुड़ी खुल रही हो, बंद हो रही हो। इसके अलावा अभी मैंने बताया पुरुषों के द्वारा किया जाता है। इसमें ढोल, बाकिया और थाली, ये जो वाद्य यंत्र होते हैं, ढोल, बाकिया, थाली, ये कच्ची घोड़ी नृत्य के होते हैं। और इसकी और खास बात यह है कि अब ये नृत्य जो है वो व्यावसायिक नृत्य बन चुका है, ठीक है। अब याद रखना है कि पुरुषों के द्वारा किया जाने वाला कच्ची घोड़ी नृत्य जो शेखावटी क्षेत्र में किया जाता है, यह अब क्या बन चुका है, व्यावसायिक नृत्य बन चुका है, ठीक है। चलो ये क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट देखिए, थोड़ी थोड़ी स्टोरी टाइप में अगर आप याद रखेंगे तो ये आपको याद रहेंगे। नेक्स्ट देखिए चंग नृत्य, ठीक है। अब चंग नृत्य जो है यह भी होली पर किया जाता है, ठीक है। इसमें ये भी केवल पुरुषों द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट देखिए ढप नृत्य। तो जैसे चंग को ढप नृत्य के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन होली पर चंग नृत्य करते हैं और बसंत पंचमी पर ढप नृत्य करते हैं। तो देखिए गींदड़, कच्ची घोड़ी, चंग, ढप नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, शेखावटी क्षेत्र का नृत्य है। केवल किसके साथ, किसके द्वारा किया जाता है, पुरुषों के द्वारा किया जाता है, स्पेशली होली पर किया जाता है। कच्ची घोड़ी नृत्य जो है वो क्या है, व्यावसायिक नृत्य बन चुका है। अब चलिए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर आते हैं हम कहाँ पर, मेवाती क्षेत्र में, ठीक है।
तो मेवाती क्षेत्र में अलवर और भरतपुर में स्पेशली जो है वो बम रसिया नृत्य किया जाता है। तो बम रसिया का अर्थ क्या हुआ? बम जो है वो क्या है? ढोल, और रसिया यानी कि वो गाया जाने वाला गीत, ठीक है। तो ढोल के साथ वो जो गीत गाया जाता है, इसी वजह से इसका नाम है बम रसिया नृत्य, ठीक है। तो इसको याद रखना है कि अलवर भरतपुर में बम रसिया नृत्य जो है वो किया जाता है। इसके अलावा रणवाजा और चरकुला नृत्य, यह भी मेवाती क्षेत्र में किया जाने वाला नृत्य है। अब रणवाजा के बारे में एक पॉइंट याद रखना है कि ये युगल नृत्य है, इसमें पुरुष और महिला दोनों ही साथ में नृत्य करते हैं। किसमें? रणवाजा नृत्य में, ठीक है। चलिए ये भी आपका क्लियर हुआ। आप भी इस तरीके से मैप बनाइएगा और उसमें आप इसी तरीके से नृत्य जो है उनको मेंशन करिएगा, जिससे आपको याद रहेंगे। नेक्स्ट आते हैं हम हांडोती क्षेत्र में। अब हांडोती क्षेत्र के नृत्य देखिए, बारां जिले में मंकी नृत्य और शिकारी नृत्य यह किया जाता है। तो यहाँ पर एक ही चीज पूछी जाएगी कि सहरिया जनजाति द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है, तो वो किया जाता है मंकी नृत्य और शिकारी नृत्य, ठीक है। हांडोती क्षेत्र में मंकी नृत्य और शिकारी नृत्य किया जाता है सहरिया जनजाति द्वारा। अब चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम यहीं पर कोटा जिले में। कोटा जिले में चक्री नृत्य किया जाता है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में आ सकता है। कोटा में किया जाने वाला कौन सा नृत्य है? चक्री नृत्य। हांडोती क्षेत्र में किया जाने वाला कौन सा नृत्य है? चक्री नृत्य। चक्री नृत्य के बारे में क्या खास बात है? ये नृत्य जो है वह महिलाओं के द्वारा किया जाता है, जिसमें जो सॉरी महिलाओं नहीं, कुंवारी कन्याओं के द्वारा, ठीक है। तो कंजर जाति की जो कुंवारी लड़कियां होती हैं वो इस नृत्य को करती हैं। जिस तरीके से शेखावटी क्षेत्र में कच्ची घोड़ी नृत्य एक व्यावसायिक नृत्य था, उसी तरीके से हांडोती क्षेत्र में चक्री नृत्य जो है वो एक व्यावसायिक नृत्य बन चुका है, ठीक है। जो मतलब पैसे कमाने का माध्यम चक्री नृत्य। चक्री जैसा कि नाम से ही पता लग रहा है, इसमें जो लड़कियां होती हैं वो बहुत स्पीड से गोल गोल चक्कर लगाती हैं, ठीक है, घूमती हैं, तो इसीलिए इसका नाम चक्री नृत्य पड़ा। और यह किसके द्वारा किया जाता है? कंजर जाति की कुंवारी लड़कियों द्वारा किया जाता है, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट है झालावाड़ में, हांडोती क्षेत्र में झालावाड़ जिले में बिंदोरी नृत्य भी किया जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में केवल आपको यही याद रखना है, झालावाड़ में बिंदोरी नृत्य किया जाता है। नेक्स्ट देखिए भीलवाड़ा में, यानी किशनगढ़ में, किशनगढ़ साइड में और थोड़ा भीलवाड़ा में भी नाहर नृत्य किया जाता है मांडल में, ठीक है। तो भीलवाड़ा में कौन सा नृत्य किया जाता है? नाहर नृत्य या मांडल नृत्य जो वो किया जाता है। अब देखिए इस नृत्य के बारे में ये पूछा जा सकता है कि जो मुगल सम्राट थे कौन? शाहजहां, तो वो यहाँ पर आए थे, उसी समय से यहाँ पर ये नृत्य जो है वो किया जाने लगा, ठीक है। तो अब पूछा जा सकता है कि एग्जामिनर जो है यदि पूछ ले कि कौन से मुगल सम्राट जो है वह आ, उनके आने से नाहर नृत्य जो है वो प्रारंभ हुआ था, ये परंपरा जो है वो प्रारंभ हुई थी, तो वो कौन सा है? नाहर नृत्य। कहाँ का है ये? भीलवाड़ा का, ठीक है, याद हो गया, भीलवाड़ा में भी मांडल का। चलिए अब हमने यहाँ जो कि राजस्थान के पूर्वी साइड में जो नृत्य थे वो हमने देख लिए। अब हम देखते हैं मेवाड़ के नृत्य। मेवाड़ में उदयपुर में भवाई नृत्य किया जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भवाई नृत्य, ठीक है। देखिए उदयपुर मेवाड़ में किया जाता है, इसके अलावा कुछ गुजरात में भी किया जाता है। अब ये गुजरात साइड में पड़ता है, आपको मैप से भी दिख रहा होगा कि राजस्थान के नीचे क्या देखते हैं हम, गुजरात, है ना। तो गुजरात में ये भवाई नृत्य जो है वो किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? कथौड़ी, कथौड़िया जनजाति के द्वारा किया जाता है, ठीक है। किसके द्वारा किया जाता है? कथौड़िया जनजाति के द्वारा। अब ये नृत्य कैसे किया जाता है? भवाई नृत्य जो है यह एक तो सर के ऊपर जैसे कांच वगैरह रखकर, गिलास रखकर, और या फिर नुकीली जो चीज होती है उस पर खड़े होकर ये नृत्य जो किया जाता है, बहुत डिफिकल्ट होता है ये। और कई बार तो जो डांस करने वाली जो लड़कियां होती हैं, औरतें होती हैं, वो क्या करती हैं, मुंह से रूमाल उठाने का काम भी करती हैं, ठीक है। तो अब ये इस तरीके का नृत्य है तो ये व्यवसायिक नृत्य होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी ये लोग क्या करते हैं, पैसे कमाने के लिए ये नृत्य जो है वो किया जाता है। तो यह व्यावसायिक नृत्य है भवाई नृत्य। अभी तक हमने ये तीसरा नृत्य पढ़ा जो व्यावसायिक नृत्य है। एक हमने पढ़ा कच्ची घोड़ी नृत्य जो कि शेखावटी क्षेत्र में है। दूसरा हमने पढ़ा कौन सा नृत्य पढ़ा, चक्री नृत्य जो कि व्यावसायिक नृत्य है। तीसरा हमने पढ़ा भवाई नृत्य, ठीक है। भवाई नृत्य किसके द्वारा किया जा रहा है? कथौड़िया जनजाति की महिलाओं द्वारा किया जा रहा है। याद हो गया आपको, कथौड़िया जनजाति की महिलाओं द्वारा भवाई नृत्य किया जा रहा है, मेवाड़ क्षेत्र में किया जा रहा है, स्पेशली उदयपुर में किया जा रहा है, ठीक है। चलो अब हम चलते हैं कहाँ पर, राजसमंद में। राजसमंद में नाथ द्वारा डांग नृत्य किया जाता है। कौन सा किया जाता है? राजसमंद में नाथ द्वारा डांग नृत्य किया जाता है। इसके बारे में बस आपको एक ही लाइन याद रखनी है, राजसमंद में नाथ द्वारा डांग नृत्य किया जाता है। तो मुझे लगता है कि आपको साथ में ये चीजें याद भी हो रही होंगी, एक बार मैं आपको रिवाइज भी करा दूंगी। चलिए नेक्स्ट है सिरोही।
सिरोही में देखिए गरासिया जनजाति है, तो इसके बारे में तो सेकंड ग्रेड में भी पूछा गया था कि मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया, इनमें से एक जो है वो नहीं नहीं दिया था, यानी कि तीन ऑप्शन जो है उनमें तो इनमें से नृत्य दे दिए थे और एक नहीं दिया था। तो उसी में से पूछा था कि गरासिया जनजाति द्वारा किया जाने वाला कौन सा नृत्य नहीं है। तो ये तो आपको थोड़ा सा गाने की तरह याद करना होगा, मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया, ठीक है। मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया, साथ में बोलिए मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया गरासिया जनजाति द्वारा किया जाने वाले नृत्य हैं, ठीक है। मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया। अब इनमें से भी इनमें से भी देखिए जो ये मांदल नृत्य है ये किसके द्वारा किया जा रहा है? महिलाओं के द्वारा किया जा रहा है। और जो वालर नृत्य है इसमें स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा किया जाता है। कौन सा नृत्य? वालर नृत्य। इस नृत्य के बारे में एक खास बात क्या है कि बिना वाद्य यंत्र के ये स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, वालर नृत्य। नेक्स्ट, गौर जो है वो गणगौर पर किया जाता है, ठीक है। उसके बाद है जो ये जवारा नृत्य है, जवारा देखिए नाम से ही पता लग रहा है और याद भी हो जाएगा, ज्वार, ज्वार की जो बालियां होती हैं होली पर, ठीक है, तो वह लेकर पुरुषों द्वारा किया जाता है गोल चक्कर लगाते हुए। और मोरिया जो नृत्य है वह पुरुषों द्वारा विवाह पर किया जाता है। चलिए एक बार और देखिए, मांदल महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, गौर महिलाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, जवारा पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है। और हमने देखा वालर के बारे में, बिना वाद्य यंत्र के स्त्री पुरुषों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, ठीक है। गरासिया जनजाति के नृत्य हैं वादल, मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया। चलिए नेक्स्ट है ढोल नृत्य। ढोल नृत्य जो है वो भील जनजाति द्वारा जालोर में किया जाता है। ढोल नृत्य किसके द्वारा किया जा रहा है? भील जनजाति द्वारा किया जा रहा है। और लूमन नृत्य जो है यह भी भील जनजाति द्वारा जालोर में किया जा रहा है। तो बस यहाँ पर नाम याद रखना है, जालोर में भील जनजाति द्वारा ढोल नृत्य, लूमन नृत्य किया जाता है। अब हम चलते हैं मारवाड़ क्षेत्र में, जहां देखिए तेरह ताली नृत्य तो कई बार आया है कि तो रामदेव जी के सम्मान में कौन सा नृत्य करते हैं? तेरह ताली नृत्य, ठीक है। ये भी कामण जाति की महिला द्वारा किया जाता है, ठीक है। अब आपको याद रखने हैं जिन जिन में मैंने आपको बताया है कि कौन से जाति जो है जनजाति उनके द्वारा नृत्य किया जा रहा है, ठीक है। अब मंकी नृत्य, शिकारी नृत्य शहरिया जनजाति द्वारा किया जाता है, मैंने आपको बताया।
भवाई नृत्य कथौड़िया जनजाति द्वारा किया जाता है, ये बताया। मादल वालर गौरलूर जवारा लोरिया ये गरासिया जनजाति द्वारा किया जा रहा है। ढोल नृत्य भील जनजाति द्वारा किया जा रहा है और तेरह तारी नृत्य जो है वह कामड़ जाति के महिलाओं द्वारा किया जा रहा है। इनकी जो नृत्यांगना है वो है फलकूबाई, ठीक है। एकमात्र ये ऐसा नृत्य है जो बैठकर किया जाता है, ठीक है। कैसे किया जाता है? बैठकर किया जाने वाला एकमात्र यह नृत्य है तेरह ताली नृत्य। इसकी नृत्यांगना है फलकूबाई। उसके बाद है बाड़मेर का गैर नृत्य। बाड़मेर का कौन सा है? गैर नृत्य। इसका नाम ही आपको याद रखना है, बाड़मेर में गैर नृत्य या मारवाड़ी क्षेत्र का महत्वपूर्ण है गैर नृत्य। जोधपुर में डांडिया, घुडला और मछली नृत्य। जोधपुर का नृत्य है डांडिया, घुडला और मछली नृत्य, ठीक है। तीनों नृत्य किसके हैं? जोधपुर के नृत्य हैं। कौन कौन से? डांडिया, घुडला और मछली नृत्य। उसके बाद आते हैं हम कहाँ पर? अजमेर के नृत्य। अजमेर की जो किशनगढ़ है वहां पर चरी नृत्य यह महत्वपूर्ण नृत्य है। चरी नृत्य की जो नृत्यांगना है वो फलकूबाई है। अब जब इनकी नृत्यांगना है फलकूबाई, तो ये नृत्य जो है वो गुर्जरों का प्रसिद्ध नृत्य है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो महिला होती है वो सात चरी सिर पर रखती है, जैसा कि नाम है इस नृत्य का चरी नृत्य, सात चरी सिर पर रखती है और फिर ये क्या करती हैं? डांस करती हैं। और इसकी जो नृत्यांगना है वो कौन है? फलकूबाई। याद रखना है, इस तरीके से याद रखना आप कि गुर्जरी फलकूबाई अजमेर में चरी, इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं। कैसे भी आप लगाएंगे तो अपने तरीके से कोई भी ट्रिक बना के इनको याद रखने की कोशिश करना है। चरी नृत्य किशनगढ़ अजमेर में प्रसिद्ध है। फलकूबाई इनकी क्या है? प्रसिद्ध नृत्यांगना है। इसके अलावा ब्यावर में मयूर नृत्य भी किया जाता है। उसके बाद देख रहे हैं हम बीकानेर का अग्नि नृत्य, तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी नृत्य, अग्नि नृत्य। कतरिया सर गांव में अग्नि नृत्य जसनाती संप्रदाय के लोगों द्वारा किया जाता है। कौन सा नृत्य? अग्नि नृत्य, ठीक है। कहाँ किया जा रहा है? बीकानेर में, कतरिया सर गांव में। और याद रखना है कि आश्विन की जो शुक्ल सप्तमी होती है उस समय ये किया जाता है और जसनाती संप्रदाय द्वारा किया जाता है। और इनको क्या बोलते हैं? सिद्ध कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? सिद्ध। जो आग के अंगारे होते हैं उन पर ये चलते हैं, फतेह फतेह का नारा भी लगाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से नृत्य जो है वो होता है। तो इस तरीके से एग्जाम में पूछा जाए कि कौन सा नृत्य है जिसमें जसनासी जसनाती संप्रदाय के जो सिद्ध लोग होते हैं वो फतेह फतेह का नारा लगाते हैं, तो क्या होगा वहाँ? अग्नि नृत्य होगा। तो मैंने आपको जो नृत्य थे जो आपके एग्जाम में आने वाले थे तो वो सभी मैंने आपको करवा दिए हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक बार रिवीजन करवा देती हूँ। शेखावाटी क्षेत्र में चूरू, झुंझुनू और सीकर, यहाँ पर किया जाने वाला नृत्य कौन सा है? गींदड़, कच्ची घोड़ी नृत्य, चंग, ढप नृत्य, केवल पुरुषों द्वारा किया जा रहा है, स्पेशली होली पर किया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए मेवाती क्षेत्र, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, यहाँ पर बमरसिया, रणवाजा और चरकुला नृत्य किया जा रहा है। रणवाजा जो है ये युगल नृत्य है, ठीक है, स्त्री पुरुष दोनों के द्वारा किया जा रहा है। उसके बाद देखते हैं हम बारह में, बारह जिले में मंकी नृत्य, शिकारी नृत्य सहरिया जनजाति द्वारा किया जा रहा है। चक्री नृत्य व्यवसायिक नृत्य है, यह कोटा में या हांडोती क्षेत्र में किया जाने वाला नृत्य है। बिंदौरी नृत्य झालावाड़ में किया जा रहा है। नाहर नृत्य जो है वो मांडलगढ़ भीलवाड़ा में किया जा रहा है, ठीक है। चलिए उसके बाद हम मेवाड़ क्षेत्र में देखते हैं तो भवाई नृत्य जो है उदयपुर में स्पेशली किया जा रहा है कथौड़िया जनजाति द्वारा। यह भी क्या है? व्यवसायिक नृत्य है, महिलाओं द्वारा किया जाने वाला ये नृत्य है। नेक्स्ट है राजसमंद में नाथ द्वारा डांग डांग नृत्य किया जाता है। गरासिया जनजातियों के छह नृत्य आपको याद रखने हैं, वालर, मादल, वालर, गौर, लूर, जवारा, मोरिया। इसमें मैंने वालर के बारे में बताया कि कोई भी वाद्य यंत्र जो है वो इसमें यूज नहीं होता है। भील जनजाति ढोल नृत्य करती है जालौर क्षेत्र में। उसके बाद तेरह ताली नृत्य जो है वह किया जा रहा है पाली में, और नृत्यांगना फलकूबाई है, कामड़ जाति की महिलाओं द्वारा किया जा रहा है। या ऐसे बोल सकते हैं कि मारवाड़ क्षेत्र का तेरह ताली नृत्य जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है, नृत्यांगना फलकूबाई है। गैर नृत्य बाड़मेर में है। गुडला नृत्य, डांडिया नृत्य, मछली नृत्य ये कहाँ का है? जोधपुर का। और चरी नृत्य जो है वह किशनगढ़ अजमेर का नृत्य है, नृत्यांगना फलकूबाई है, ठीक है। और लास्ट में हमने क्या देखा? अग्नि नृत्य जो कि कतरियासर गांव में है, जसनाती संप्रदाय के लोगों द्वारा किया जाने वाला नृत्य है, आश्विन शुक्ल सप्तमी को ये किया जाता है। अब हमने ये देखे, अब देखिए अब मैंने अलग से भी लिखा हुआ है कि पुरुषों द्वारा ही किया जाने वाला कौन सा नृत्य है। गैर, गवरी, गींदड़, चंग, डांडिया, ढोल, अग्नि, बमरसिया और कच्ची घोड़ी नृत्य, ये सभी पुरुषों द्वारा किए जा रहे नृत्य हैं। इसमें हमने एक पढ़ा व्यवसायिक नृत्य, कच्ची घोड़ी नृत्य, जो कि पुरुषों द्वारा किया जा रहा है। यहाँ पर देखिए महिलाओं द्वारा किए जाने वाले नृत्य कालबेलिया, घूमर, भवाई, तेरहताली नृत्य, ठीक है। कौन कौन सा देखा हमने? कालबेलिया, घूमर, भवाई, तेरहताली नृत्य, जिसमें जो भवाई नृत्य है वो हमने देखा कैसा है, व्यावसायिक नृत्य है, ठीक है। कैसा नृत्य है? व्यावसायिक नृत्य है। और कालबेलिया जो है, इनकी जो नृत्यांगना है आपके एग्जाम में पूछी भी गई थी, गुलाबो सपेरा जो है वो इनकी प्रसिद्ध नृत्यांगना है। कालबेलिया को यूनेस्को में भी शामिल किया गया था। आपने RBSE की बुक में ये लाइन जो है वो बिल्कुल अच्छे से पढ़ी है। और इसके अलावा भी ये कालबेलिया जनजाति जो है, यहाँ पर संकरिया नृत्य, इंडोड़ी नृत्य, पाणीहारी नृत्य ये किया जाता है, ठीक है। तो दो नृत्य कालबेलिया के, संकरिया और पणिहारी, ये भी आप याद रखेंगे तो सही रहेगा, ठीक है। और इसके अलावा कालबेलिया के बारे में बोला जा सकता है कि ये किस पर आधारित होता है, तो ये स्त्री पुरुष द्वारा प्रेम कहानी पर आधारित जो है वह यह नृत्य किया जाता है। चलिए, ये सभी नृत्य के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है सभी आपको याद रखनी है, आपके एग्जाम में इससे बाहर नहीं आएगा, ठीक है। REET के एग्जाम में इससे बाहर नहीं आएगा। यदि आप सेकंड ग्रेड के या फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम की तैयारी कर रहे होते तो आपको और भी डीप में जाके इनको याद रखना पड़ता, लेकिन RBSE को ध्यान में रखते हुए मैंने आपको उसके अलावा भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन दे दी है। चलिए इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में राजस्थान की वेशभूषा और आभूषण के साथ। Thank you.